Ae Watan Mere Watan मूवी आती है अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर और इस मूवी को देखने के बाद मेरा दिमाग इतना खराब हुआ कि यार कुछ अच्छा देखने के लिए मचलने लग गया। अब होता है ना कि आपने कुछ खराब सा खा लिया और आपका मुंह का टेस्ट खराब हो गया और आप बस चाहते हैं कुछ अच्छा मिल जाए खाने को ताकि आपका मुंह का टेस्ट सही हो जाए। सेम फीलिंग आती है जब आप इस मूवी को देखते हो। और सबसे अच्छी बात मुझे इस मूवी की यही लगी कि इस मूवी को अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया। शुक्र है इस मूवी को सिनेमा घर में नहीं रिलीज किया, वरना इस मूवी के ऊपर लोग थूक कर ही आते। सच कह रहा हूं, अगर इस मूवी का Review ना करना होता तो मैं इस मूवी को पांच मिनट देखने के बाद ही बंद कर देता, क्योंकि इतना ज्यादा ये सरदर्द क्रिएट कर देती है। और जब इस मूवी को देखने के बाद मैं Review करने के लिए, भाई इसका Review करना है, तो मैं चीजें लिखता हूं कि मुझे इस मूवी में क्या क्या बोलना है, मुझे क्या चीजें अच्छी लगी, इसकी स्टोरी क्या है, फिर इसमें वीकनेस क्या है, इसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, वो सब चीजें लिखने के लिए भाई जब मैं बैठा हूं तब भी मेरा मन यार सच कहूं कि ऐसा लग रहा था कि मुझे वही उल्टी आ जाएगी, इस तरीके की फीलिंग हो रही थी यार। सोच लो यार इस मूवी ने किस हद तक टॉर्चर किया। दो घंटे लगभग इस मूवी को देखना या इसको झेलना यार कोई आसान बात नहीं थी। इस मूवी को मैंने <laughs> देखा यार, एक तो टाइम की इतनी ज्यादा कमी रहती है मेरे पास, फिर सोचता हूँ यार ये मूवी मैं बड़ी छांट छांट कर देखता हूँ, यार ये मूवी देख लूं ये या नहीं देखूं, पहले तो उसके बारे में पढ़ता हूँ, फिर मुझे लगता है यार देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए, मतलब इतना सोचने समझने के बाद उस मूवी को देखने बैठता हूँ, फिर जाकर ऐसी वाहियात मूवी निकलती है यार, बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। खैर अब आते हैं इस मूवी की स्टोरी पर, इसमें हमें क्या देखने को मिलने वाला है <laughs> क्या क्या देखने को मिलने वाला है। तो एक जो ये मूवी है वो 1942 यानी 1942 में जब हमारे देश में आज़ादी का दौर चल रहा था, उस वक्त एक brave young गर्ल जो है वो लोगों के अंदर भाईचारा, एकता को बढ़ाने के लिए, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए, वहां तक संदेश पहुंचाने के लिए एक रेडियो जो है वो स्टेशन स्टार्ट करती है, ताकि वहां पर लोगों को मतलब कम्युनिकेट उनसे किया जा सके, कोई भी मूवमेंट है उसको उन लोगों को बताना है तब उन लोगों को कम्युनिकेट उनसे आसानी से हो सके। इन सब चीजों को लेकर ये मूवी बनाई गई, क्योंकि देखिए उस वक्त जो है वो महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत के कारण वो उनको मतलब जितने भी बड़े बड़े नेता थे उनको क्या किया गया, जेल में डाल दिया गया। अब यहाँ पर क्या होता है, उषा मेहता जिनका नाम है, जो एक रियल मैं कहूंगा कि उसमें fredomfighter थी, उन्होंने रियल में 1942 के अंदर कांग्रेस रेडियो करके एक radio station जो है वो शुरू किया होता है। अब यहाँ पर उस वक्त क्या होता है कि रेडियो चलाना एक तरीके से बैन होता है, क्योंकि ब्रिटिश रूल है आपके सामने, तो ब्रिटिश अपने बारे में क्यों किसी को बुरा बोलने देंगे, लोगों को उनको बारे में अच्छा ही बताने की कोशिश की जाती थी जो एक्चुअल में कभी नहीं था। देखो मूवी की अच्छी बात तो एक और ये है कि ये कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे थे कि एक जो हमारे fredomfighter थे जिनके बारे में हमें पता नहीं था, जिन्होंने योगदान भी दिया देश की आजादी में, उनके बारे में हमको बताया जा रहा है। 1920 के अंदर जन्मी उषा मेहता जी, जिनकी मृत्यु 2000 में हो गई, इनके द्वारा जो का, जो काम किया गया लोगों के अंदर एक तरीके से भाईचारा, एकता को बढ़ाने के लिए, कहीं ना कहीं जब जो बड़े बड़े लीडर थे उनको जेल में डाल दिया गया, उस वक्त भी हौसला नहीं टूटने दिया जाना, एक रेडियो के माध्यम से उनसे कम्युनिकेट कम्युनिकेट करना, लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना जगाना, जो अच्छी बात थी कहीं ना कहीं। लेकिन जो बॉलीवुड है तो भाई साहब वो कहीं भी कोई अच्छी बात कैसे रहने दे सकता है। जो उषा मेहता जी हैं उनका जो किरदार है उनको निभाया है Sara Ali Khan ने। अब बस यही गुड़ गोबर कर दिया मूवी का। मतलब आप एक fredomfighter का किरदार निभा रहे, उस वक्त हमें क्या देखने को चाहिए था? एक जो हम देखते हैं, देखें जब मूवी को देख देशभक्ति की भावना हमारे अंदर आनी चाहिए, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। Sara Ali Khan को आप देखते हो एक एक्सप्रेशन लेस, मतलब कुछ भी नहीं। उनकी मैंने कितनी मूवीज देख ली, कोई भी एक्सप्रेशन सेम एक्सप्रेशन, चाहे वो रो रही हो, चाहे वो हंस रही हो, चाहे कोई इमोशनल हो, सैड हो, खुश हो, कुछ भी हो, लेकिन उनका इमोशन सेम ही रहता है, कुछ भी नजर नहीं आता उनके चेहरे के ऊपर। सेम फीलिंग हुई जब इस मूवी को मैं देख रहा था, मतलब मुझे इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा था Sara Ali Khan को जब ये किरदार निभाने के लिए बोला गया, यार इससे भी अच्छे अच्छे कलाकार मौजूद हैं इंडस्ट्री के अंदर, उनको क्यों नहीं मौका दिया गया, वो इसको बहुत अच्छे से निभा सकते थे। इवन यार इतना ज्यादा बेकार परफॉर्मेंस लगी है ना, इतनी फेक परफॉर्मेंस लगी है उनके द्वारा वंदे मातरम बोलना, यार वो भी बहुत ज्यादा वाहियात लग रहा था। इतनी घृणा हो रही थी, इतनी नफरत सी हो रही थी जब वो कोई भी डायलॉग खोल बोलने के लिए मुंह खोल रही थी, <laughs> इतना बुरा लग रहा था यार, इस तरीके की बेकार परफॉर्मेंस की गई है। उसके साथ साथ मूवी की जो स्टोरी है उसके ऊपर भी कोई ज्यादा वेल रिसर्च नहीं किया गया है। इसको एक तरीके से डल या फिर कहीं एक वीक स्टोरी हमारे सामने रिप्रेजेंट किया गया है। हालांकि ये मूवी अच्छी हो सकती थी इसको अगर अच्छे इरादों के साथ इसको बनाया होता, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं देशभक्ति की भावना तो हमारे अंदर कहीं भी नहीं जगती। आप इस पूरी मूवी को जब देखोगे, दो घंटे आप देखोगे तो आपको लगेगा यार ये क्या कचरा देख लिया मैंने, ये क्या देखना था। एक्चुअल में जो एक fredomfighter थी उसका कहीं ना कहीं अपमान ही करती है ये मूवी। इतना फेक प्रोडक्शन लगता है कि बीच में इसको बंद करने का मन करता है, चाहे वो मेकअप की बात करो, चाहे वो ड्रेसिंग सेंस की बात करो, जो टाइम पीरियड है उसको दिखाया गया, चाहे वो स्टोरी है उसको दिखाया गया, या परफॉर्मेंस उसको दिखाया गया, सारी चीजें फेक ही लगती हैं। कहीं पर भी आपको इंस्पायर तो बिल्कुल भी नहीं करती। और अब कहीं कहीं लोग जो है वो बोल रहे हैं ये जो मूवी है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस की अपीजमेंट के लिए, यानी लो, लोगों के अंदर कांग्रेस की भावना बनाने के लिए, ये भावना पैदा करने के लिए, क्योंकि इलेक्शन आए हुए हैं ताकि लोग जो है वो कांग्रेस को वोट दे सके, इसके लिए ये मूवी बनाई गई है। क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस रेडियो करके जो प्रचार हो रहा है, कांग्रेस ने क्या क्या काम किए, वही चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं। वो तो जब आप मूवी देखोगे आप आसानी से समझ जाओगे कि क्या इसके अंदर दिखाया गया है और क्या नहीं, क्या अपीजमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। खैर मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा वन आउट ऑफ टेन। ऐसा नहीं है कि ये कांग्रेस की अपीजमेंट कर रही है इसलिए इस मूवी को मैं एक स्टार दे रहा हूं, ऐसा नहीं है यार। आप इसकी कुछ मतलब शुरू से लेकर आखिर तक आप एक मूवी देखते हो तो आपको उसके अंदर कोई मोटिव नजर आता है, यार किस लिए बनाई गई, कोई देशभक्ति के लिए, आपको कोई जागृत करने के लिए नहीं, ये आपको बस बोर करने के लिए बनाई गई है, आपके सर में दर्द करने के लिए बनाई गई है। मेरे Review के ऊपर ना जाते हुए एक बार खुद ट्राई करना चाहो तो बेशक कर लेना, बट मैं तो यही कहूंगा कि भाई साहब कोई जरूरत नहीं है, इसको तो आप स्किप कर सकते हो। इवन अगर डिलीट का ऑप्शन होता तो डिलीट भी कर देते। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।